केरला स्टोरी के अलावा अगर कोई फिल्म है जो रिलीज से बहुत पहले से ही कंट्रोवर्सी में फंस चुकी है तो वो है इस बार prabhas की adipurush. डायरेक्टर om raut और prabhas की फिल्म शुरुआत से ही खबरों में काफी बनी हुई है। टीजर लॉन्च पर भी बवाल हुआ था जब फिल्म के वीएफएक्स को इतना ज्यादा ट्रोल किया गया कि मेकर्स के पास कोई ऑप्शन ही नहीं बचा सिवाय बहुत सारे चेंजेस करने के। फिर फिल्म का ट्रेलर आया और फाइनली om raut को राहत की सांस मिली, क्योंकि इस बार लोगों ने ट्रेलर को पसंद किया, लोगों को मजा आया और जनता ने दे दिया ट्रेलर को थम्स अप। और अब जब फिल्म 9 दिन में यानी कि 16 जून को थिएटर्स में रिलीज होने वाली है तो adipurush की टीम ने एक और सरप्राइज सभी को दे दिया है। यस, एक फाइनल ट्रेलर रिलीज किया गया है। ये 2.5 मिनट का ट्रेलर भारी भारी डायलॉग, जबरदस्त हाई बीट वाले म्यूजिक और एक्शन ही एक्शन से भरा पड़ा है। prabhas, सैफ अली खान और kriti sanon स्टारर adipurush 2023 की सबसे बड़ी और सबसे महंगी फिल्मों में देखी जा रही है। अब फैंस ही नहीं बल्कि मेकर्स में भी बहुत एक्साइटमेंट तो है ही, लेकिन साथ ही साथ ढेर सारी नर्वसनेस भी है। अब हाल ही में फिल्म के मेकर्स ने adipurush का फाइनल ट्रेलर बड़े जोरों शोरों से रिलीज किया। कहा जा रहा है कि ट्रेलर लॉन्च इवेंट पर करीब 2.5 करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं, जिसमें 50 लाख तो सिर्फ प्री इवेंट के पटाखे जलाने में ही गए। मतलब वाह, पैसा हो तो ऐसा हो यार। एनीवे, बस कुछ ही घंटों में 14 मिलियन व्यूज हासिल कर लिए हैं इस ट्रेलर ने और लोगों के मुंह पर बस जय श्री राम ही जय श्री राम चढ़ गया है। वैसे फिल्म की शुरुआत से ही सैफ के कैरेक्टर यानी कि लंकेश यानी कि रावण को पर्दे में रखा जा रहा था। रावण को दाढ़ी वाले रूप में दिखाने पर भी काफी Trolling की गई थी। अब ट्रेलर शुरू ही रावण के सीन से किया गया है जहां होता है सीता हरण, लेकिन ये क्या, यहाँ पर भी गलती कर दी। जब आप फिल्म को रामायण की तरह बताकर हर जगह प्रमोट कर रहे हो तो कुछ चीजें तो आपको वैसे ही रखनी चाहिए जैसे थी। यहाँ सीता का रावण अलग तरह से हरण करता हुआ दिखाई दे रहा है। सीता बंधी हुई है एक ब्लैक कलर के जाल में और वो लटकी हुई है हवा में, मतलब कुछ भी दिखाया गया है। लोगों को अब ये हॉरर मूवी जैसा लगने लगा है। कई लोगों की ये भी शिकायत कहीं ना कहीं है कि इस ट्रेलर में सिर्फ एक्शन ही एक्शन को दिखाया गया है, तो किसी ने फिर से prabhas के भगवान राम बनने पर बहुत सारे सवाल उठा दिए हैं। लोगों का कहना है कि भगवान राम तो बहुत काम थे, लेकिन prabhas ऐसे नहीं लग रहे। बट हाँ, कुछ लोग ऐसे भी हैं जिन्हें ये ट्रेलर बहुत ही ज्यादा पसंद आया है। लोगों ने ये भी कहा है कि ये ट्रेलर आपको जबरदस्त गूज़बम्प दे देता है। वैसे जहां ट्रेलर में रावण को अच्छे से फाइनली दिखाया गया है, वहीं ट्रेलर लॉन्च इवेंट पर रावण प्ले कर रहे सैफ अली खान ही मिसिंग थे। इस पर भी कई सवाल उठाए जा रहे हैं। इसी के साथ मैं आपको ये भी बता देती हूँ कि मेकर्स ने रिसेंटली कह दिया है कि adipurush की स्क्रीनिंग के दौरान हर थिएटर में एक सीट भगवान हनुमान के लिए खाली छोड़ी जाएगी, क्योंकि जहां राम कथा होती है वहां हनुमान मौजूद तो रहते ही है। अब मेकर्स का ये फैसला लोगों को बहुत पसंद आया है और मेकर्स ने ये फैसला लोगों की आस्था को देखकर ही लिया है। खैर, इसी के साथ अभी के लिए इतना ही। आप जल्दी जाओ फाइनल ट्रेलर देखो और मुझे कमेंट सेक्शन में आकर जरूर बताना कि अब इस ट्रेलर को देखकर आपके क्या व्यूज है क्या नहीं, और क्या आप लोग सच में देखने जाने वाले हो adipurush थिएटर में या नहीं। बाकी इसी तरह के हर एंटरटेनमेंट अपडेट के लिए आप यूं ही देखते रहिएगा ENT Live। अगर ये अपडेट पसंद आया हो तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक करना, सबके साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलना।